सुप्रभात और नमस्कार, मैं वेदिका PRINCE COLLEGE सीकर की बीएससी फर्स्ट ईयर सीजीएल की छात्रा। स्वागत है आज आप सभी का एसएससी डिस्कशन सेशन में। Today we gathered here to talk about a very important topic which is SSC. It's going to be all about SSC exam and its preparation. ये सेशन हमारे लिए एक अवसर है अपने सुझाव, अनुभव और डाउट्स को शेयर करने का। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं ये सेशन।
नमस्कार, मैं अनुष्का, आपकी होस्ट एंड दोस्त, आज अपने साथियों के साथ एसएससी की कहानी मेरे साथियों की ज़ुबानी। तो चलिए, मेरा पहला प्रश्न विजय लक्ष्मी से रहेगा कि एसएससी सीजीएल की एग्ज़ाम के बारे में सुनते ही हम सोचते हैं कि इसकी प्रिपरेशन कैसे करें, तो आप एसएससी सीजीएल सबसे क्या समझती हैं?
मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी शोर मचा दे। SSC CGL, Staff Selection Commission at combined graduate level. It is one of the best exam in India for recruitment in different departments as well as ministries. SSC के अंडर काफ़ी एग्जाम्स आती हैं, जैसे SSC CGL combined graduate level, SSC CHSL combined higher secondary level, MTS multitasking staff, JE junior engineer. इन एग्जाम से हमें group B, group C, clerk, DEO, civil, mechanical और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स जैसी पोस्ट प्राप्त होती है। एसएससी दो स्टेजेस में अपने एग्जाम्स को कंडक्ट करवाता है, टायर वन और टायर टू। दोनों ही टायर्स कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होते हैं और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन फॉर्मेट में होते हैं। एसएससी एक सरकारी संस्था है जो भारत सरकार के अलग-अलग विभागों में कर्मचारी भर्ती के लिए योगदान देती है। रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा, मज़ा भी आएगा।
विजय लक्ष्मी ने हमें बखूबी बताया कि एसएससी स्टूडेंट्स को कितना बड़ा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। तो चलिए, मेरा अगला प्रश्न मुकेश से रहेगा कि आजकल यूथ बहुत सारे अलग-अलग करियर चूज़ कर रहा है, आपने एसएससी का क्यों सोचा?
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब्दुल कलाम साहब ने कहा था कि सपने वो नहीं होते जो सोने के बाद दिखाई देते हैं, सपने वो होते हैं जो हमें सोने नहीं देते। मैं बताना चाहता हूँ कि सीजीएल एक सेंट्रल लेवल की जॉब है। सीजीएल में वैसे तो बहुत सारी पोस्टें होती है, परंतु इनकम टैक्स ऑफिसर और सीबीआई ऑफिसर, इनका तो रुतबा ही अलग होता है। मेरे मम्मी पापा का भी सपना है कि उनका बेटा एक अच्छा ऑफिसर बने, और वैसे भी मेरे गांव में कोई भी सीजीएल से ऑफिसर नहीं है, तो मैं सीजीएल ऑफिसर बन के मेरे गांव की नई जनरेशन के लिए प्रेरणादायक स्रोत बनूंगा। सीजीएल की प्रिपरेशन करने से हम इसके साथ साथ इनकम टैक्स ऑफिसर और सीएचएसएल और बैंकिंग की भी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। सीजीएल में इनकम टैक्स ऑफिसर और सीबीआई ऑफिसर, इनको साल में एक से दो बार फॉरेन कंट्रीज में जाने का मौका मिलता है, इसलिए मैंने सिर्फ सीजीएल का ही सोचा था।
हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आप निश्चित ही एक अफसर बनेंगे।
अब मैं कोमल से पूछना चाहूँगी कि जैसे कि PRINCE COLLEGE में कंपटीशन और बीएससी की क्लासेस पैरेलल आती हैं, तो आपकी कॉलेज की क्लासरूम स्ट्रेटेजी क्या है?
So as SSC CGL aspirant आज मैं आप लोगों के साथ अपनी क्लासरूम स्ट्रेटजी शेयर करना चाहूँगी। सो, मैं PRINCE COLLEGE से अपनी बीएससी और एसएससी की पढ़ाई दोनों साथ में कर रही हूँ, जिसमें मेरी टोटल सिक्स क्लासेस आती हैं। उनमें से मेरी थ्री क्लासेस एसएससी की होती हैं और थ्री बीएससी की। बात करें एसएससी की क्लासेस की तो during first semester maths, reasoning और इंग्लिश की क्लासेस आ रही थी। जैसे ही फर्स्ट सेमेस्टर एंड हुआ उसके साथ रीजनिंग का सिलेबस पूरा हो चुका था और उसकी जगह कंप्यूटर की क्लासेस आने लग आने लग गई। उसके बाद में जीएस की क्लासेस आने स्टार्ट हो गई। जैसे ही जीएस का सिलेबस पूरा हो जाएगा, उस जैसे टॉपिक वाइज अलग अलग क्लासेस आएंगी जीएस में, हिस्ट्री की अलग, ज्योग्राफी की अलग, पॉलिटिकल साइंस की अलग, कॉन्स्टिट्यूशन की अलग। थर्ड सेमेस्टर तक टीचर्स का टारगेट ये रहेगा कि वो हमारी पूरा सिलेबस करवा दें। उसके बाद में daily question practice plus revision, उसके बाद में डेली रिवीजन और क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगी, साथ साथ डीपीपी दी जाएंगी और previous year question paper solve करवाए जाएंगे।
जैसा कि कोमल ने हमें बताया कि एसएससी की क्लासरूम स्ट्रेटजी क्या होती है, तो अब मेरा अगला प्रश्न निखिल से रहेगा कि तीन साल इस स्ट्रेटजी को फॉलो करने के बाद भी क्या बाहर कोचिंग करने की आवश्यकता होगी?
जी नहीं, मेरे को नहीं लगता है यहाँ से तैयारी करने के बाद बाहर कहीं कोचिंग लेने की आवश्यकता होगी। क्यों होगी जब प्रिंस में शानदार कंटेंट तैयार करवाने के साथ ही चैप्टर वाइज डीपीपी दी जा रही है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करवाए जा रहे हैं, डाउट काउंटर लगाना, सेमिनार के माध्यम से मोटिवेशन करना आदि अनेक अथक प्रयास इनके द्वारा किए जा रहे हैं, जिससे मेरे को लगता है मेरी ग्रेजुएशन टाइम में अच्छी तैयारी हो जाएगी। और इसे कंटिन्यू रखने के लिए मैं डेली सेल्फ स्टडी रूटीन को जारी रखूँगा तथा लाइब्रेरी ज्वाइन करके भी अपनी तैयारी को आगे पहुँचा सकता हूँ।
एसएससी का जीके का सिलेबस वाइड है, जिससे उसको कवर करने में बहुत समय लग जाता है। तो मेरा अगला सवाल मोनिका से रहेगा कि जीके को कवर करने की क्या स्ट्रेटेजी है?
मैं अपनी बात नीतू मैम, जिन्हें कि एसएससी की देवी कहा जाता है, उनके एक कोटेशन से स्टार्ट करना चाहूँगी कि पिता की झुर्रियों और माँ की मजबूरियों से बड़ा कोई मोटिवेशन नहीं होता। जो लोग अपने पिता की झुर्रियों और माँ की मजबूरियों से मोटिवेट नहीं हो सकते, उन्हें कोई मोटिवेट नहीं कर सकता। So as a CGL aspirant आज मैं आपको बताना चाहूँगी कि जीके हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। मोस्टली हम देखते हैं कि एक साइंस के स्टूडेंट का आर्ट्स के स्टूडेंट के कंपैरिजन में जीके थोड़ा वीक होता है। वह बाकी सब्जेक्ट्स जैसे इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ, इनमें तो अच्छा स्कोर कर लेता है, लेकिन कहीं ना कहीं वह जीके में पीछे रह जाता है। हर सब्जेक्ट को तैयार करने के लिए हमें एक अच्छी स्ट्रेटजी, एक अच्छे प्लान की ज़रूरत होती है। वैसे ही हम जीके को भी एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाकर तैयार कर सकते हैं, because GK contains a very large syllabus like history, polity, geography, economics, current affairs and all.
जीके को प्रिपेयर करने के लिए हमें फर्स्ट प्रेफरेंस सिक्स टू ट्वेल्व एनसीईआरटीज़ को देनी चाहिए, उनके अच्छे से नोट्स बना के पढ़ने चाहिए। करंट अफेयर्स को तैयार करने के लिए हमें डेली न्यूज़पेपर्स पढ़ने चाहिए, जैसे the Hindu, the Indian Express. Daily newspaper पढ़ने के दो बेनिफिट्स हैं, एक हमारे करंट अफेयर्स का पार्ट तैयार हो जाएगा और दूसरे हमारे इंग्लिश की वोकैब्स भी तैयार हो जाएंगी। करंट अफेयर्स को प्रिपेयर करने के लिए हमें कॉलेज में प्रिंस टुडे के नाम से मंथली मैगजीन्स प्रोवाइड करवाई जाती हैं। लास्ट टाइम आरपीएससी का जो पेपर हुआ था उसमें प्रिंस टुडे मैगजीन से most of the current affairs के क्वेश्चंस आए थे। सो एट लास्ट मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर आप अपनी जीके को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो आपको एक अच्छी स्ट्रेटेजी की ज़रूरत है। Thank you.
SSC CGL की प्रिपरेशन के लिए अलग-अलग टाइप की स्ट्रेटजी होती है, जैसा कि मोनिका ने हमें बताया। अब मैं आरजू से पूछना चाहूँगी कि PYQs और मॉक टेस्ट का क्या रोल है, आपको क्लास में किस टाइप के MCQs provide किए जाते हैं?
एज ए SSC एस्पिरेंट आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्यों इंपॉर्टेंट हैं। Previous year questions and mock test are very important for any competitive exam, specially for SSC exams, because mostly SSC में क्वेश्चंस का रिपीटेशन होता है, तो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से समझ सकते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन डिज़ाइन किए जा रहे हैं। और mock test also help us in time management, that we can learn how to skip difficult question and which section we should attempt first and how to control nervousness. And हमारा मॉक टेस्ट से पूरा सिलेबस भी रिवाइज हो जाता है। जैसे यहाँ प्रिंस में भी हमारे वीकली टेस्ट लिए जाते हैं और हमें हर सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की डीपीपी प्रोवाइड की जाती है, जिससे हमारी प्रिपरेशन और अच्छी होती है और हम अपनी गलतियों के बारे में, अपनी स्पीड के बारे में और अपने वीक एरियाज़ के बारे में समझ सकते हैं और we can simply focus on our weak areas and improve our speed. And we know real exam is a high pressure environment, and to learn how to handle a high pressure situation, we should give more and more mock tests and practice previous year questions before appear in real exam. It makes you mentally prepared for the pattern of examination. Thank you.
PYQ और मॉक टेस्ट के अलावा डाउट सॉल्व करना किसी भी एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट माना जाता है। तो मेरा अगला प्रश्न शिवराज से रहेगा कि प्रिंस के डाउट काउंटर का आपकी प्रिपरेशन में क्या रोल है?
स्टूडेंट लाइफ में डाउट काउंटर का महत्वपूर्ण रोल है, खास करके मेरे लिए जो बच्चे हेजिटेशन के कारण क्लास में अपने डाउट्स पूछ नहीं पाते। पहले तो हमारी तीन बीएससी की और तीन सीजीएल की क्लासें होती हैं, उसके बाद दो घंटे हमें डाउट काउंटर के लिए मिलते हैं, जहां पर मैं मेरे जो भी डाउट्स होते हैं वो मैं वहां पर पूछता हूं, चाहे वो एमसीक्यूज मिलाने पर हो या क्लास में जो भी डाउट्स हो। कई बार टीचर्स कोई पॉइंट बताना भूल भी जाते हैं, तो वो सेल्फ स्टडी के ज़रिए जो हमें पता चलता है तो हम उसे पूछते हैं डाउट काउंटर पर।
डाउट सोल्व की बात तो हो गई, पर जैसे हम पढ़ने लगते हैं तो शुरू शुरू में बहुत मोटिवेटेड फील होता है, लेकिन धीरे धीरे हमारा मोटिवेशन डाउन होने लगता है। तो अब मैं कोमल से पूछना चाहूँगी, एज ए एसएससी एस्पिरेंट हम खुद को मोटिवेटेड कैसे रख सकते हैं?
Don't stop when you are tired, stop when you are done. As a CGL aspirant motivational usually तभी लो होता है जब हम बोर होने लगते हैं या हमें इंटरेस्ट नहीं आता। लेकिन इससे बचने का तरीका है सब्जेक्ट्स को अल्टरनेटिव रख के पढ़ना। जैसे कि मैं एक बायोलॉजी स्टूडेंट हूँ और हर बायो स्टूडेंट की तरह मैथ्स थोड़े टाइम के बाद बोर करने लगती है और फिर ब्रेक लेने का मन करता है। लेकिन जब मैं अपने ड्रीम्स को सोचती हूँ उस टाइम तो सारे सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग लगने लगते हैं। वैसे प्रिंस के स्टूडेंट्स को बाहर के मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ इतने सारे सेमिनार, सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हमसे इंटरेक्ट करते हैं। सबसे पहले मोटिवेटेड रहने का तरीका है खुद पे, अपने टीचर्स पे और अपने कंटेंट पे भरोसा रखो। जैसे कभी टेस्ट में नंबर कम आने पर स्टूडेंट्स डीमोटिवेटेड हो जाते हैं, उन्हें डीमोटिवेटेड होने के बजाय उस टेस्ट पेपर को वापस सोल्व करके अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए। जैसे प्रिंस में हर टेस्ट के बाद टेस्ट पेपर सॉल्व करवाया जाता है और जब भी हम डीमोटिवेटेड फील करते हैं तो हम हमारे टीचर से डिस्कस करते हैं, वो हमें पर्सनली हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हमारी हेल्प करते हैं, जिससे हम मोटिवेटेड फील करते हैं। Thank you.
Thank you, Komal, for letting us know how to stay motivated. Now, I would ask Lakshmi that as SSC provides only 60 minutes for 100 questions, how much mental practice is needed for the time management?
SSC में मेंटल प्रैक्टिस का होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि SSC में क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की बहुत ज़्यादा स्पीड होनी चाहिए, क्योंकि इसमें क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए पर क्वेश्चन थर्टी सिक्स सेकेंड मिलते हैं, जिसमें क्वेश्चन को रीड भी करना होता है और उसको सॉल्यूशन भी निकालना होता है। तो ऐसी कंडीशन में हम हमारा पेपर टाइम पर कैसे करें, तो हमें इस स्थिति में यह काम करना चाहिए, जैसा जैसे जीएस सब्जेक्ट होता है तो उसमें हमें केवल क्वेश्चन को रीड करना होता है और इस पर टिक लगाना होता है, उसमें कैलकुलेशन नहीं होती, तो उसमें हम टाइम को बचा सकते हैं और उसमें से बचा हुआ टाइम जैसे मैथ्स और रीजनिंग जैसे सब्जेक्ट में यूज ले सकते हैं, क्योंकि इसमें क्वेश्चन को रीड करने के साथ साथ उसको सॉल्यूशन भी करना होता है, उसको समझना भी पड़ता है, इसमें थोड़ा दिमाग भी लगाना पड़ता है और उसे सोचना भी पड़ता है। तो ऐसी कंडीशन में हमें इनमें कैलकुलेशन आती है, तो हमें यह करना चाहिए कि जैसे जैसे छोटी छोटी कैलकुलेशन होती है उनको पेपर पर सोल्व करने के बजाय हमें हमारे माइंड में सोल्व करना चाहिए। हम हमारे माइंड में सोल्व करेंगे तो टाइम भी कम लगेगा और हम जैसे जितना टाइम SSC हमें देती है क्वेश्चन सोल्व करने के लिए उतने टाइम में हम अपना पेपर पूरा कर पाएंगे। और हमें अपनी स्पीड को इम्प्रूव करने के लिए यह भी करना चाहिए कि हमें बार बार में मॉक टेस्ट देते ही रहने चाहिए और जैसे पेपर हो जाता है तो उसके बाद में उसका एनालिसिस भी करना चाहिए।
लक्ष्मी ने हमें बखूबी बताया कि टाइम मैनेज कैसे किया जा सकता है। हम सभी जानते हैं कि क्लासरूम स्टडी को एक इम्पोर्टेंट बेस माना जाता है किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। तो अब मेरा अगला प्रश्न जागृति से रहेगा कि क्लासरूम स्टडी के अलावा सेल्फ स्टडी का कितना रोल होता है, वो भी SSC जैसे बड़े एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए।
As an competitive exam aspirant हम जानते हैं कि सेल्फ स्टडी और रिवीजन का अपने स्टडी पर कितना इफ़ेक्ट करता है। अगर आप SSC एस्पिरेंट हैं तो आप अपने सेल्फ स्टडी शेड्यूल को इस तरीके से बनाएं ताकि आपके सारे सब्जेक्ट कवर हो और जो सब्जेक्ट आपका वीक है आप उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दें ताकि आपका वो सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग हो जाए। अब हम बात करते हैं मैथ्स की, तो मोस्टली स्टूडेंट्स की ये शिकायत रहती है कि उनको एग्ज़ाम में क्वेश्चंस तो सारे आते हैं बट वो सारे अटेम्प्ट नहीं कर पाते। तो इसका एक ही सॉल्यूशन है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सॉल्व करें और इस तरह से आप अलग-अलग अलग-अलग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होगी तब तभी आपका टाइम मैनेज अच्छे से होगा। अगर इंग्लिश में भी देखा जाए तो मोस्टली वोकेब से क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो आप अपने सेल्फ स्टडी शेड्यूल में एक से डेढ़ घंटा वोकेब को भी दे सकते हैं। Lastly I want to say if you want to shine like a sun, first you burn like a sun. Thank you.
जागृति ने हमें बहुत ही खूबसूरत तरीके से सेल्फ स्टडी का रोल बताया। आजकल हर बच्चा बड़े सपने देखता है, ज़्यादातर बच्चे यूपीएससी की तैयारी करते हैं और जब उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता, तीन चार साल का समय लग जाता है, बल्कि डिप्रेस्ड होकर वो और कोई एग्ज़ाम भी ऑप्ट नहीं करते। तो मेरा अगला सवाल मोनिका से रहेगा कि can SSC be a good backup for UPSC?
UPSC की प्रिपरेशन के दौरान अगर हमें एक अच्छे बैकअप की ज़रूरत होती है तो सीजीएल इसके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि सीजीएल की प्रिपरेशन के दौरान हम मैथ्स और रीजनिंग सॉल्व करते हैं, इससे हमारा यूपीएससी का सी सेट तैयार होता है और इंग्लिश तो वैसे भी दोनों में मोस्टली कॉमन रहती है। सीजीएल की तैयारी के दौरान हम जीके भी पढ़ते हैं और जीएस भी पढ़ते हैं, इससे हमारा यूपीएससी का बेसिक तैयार हो जाता है। तो अगर हमारे पास सीजीएल जैसी एक ऑलरेडी रिस्पेक्टिव government job होती है तो यूपीएससी की प्रिपरेशन करना हमारे लिए सेफ भी रहता है और अनफॉर्चुनेटली अगर हम यूपीएससी द्वारा सिलेक्ट नहीं भी होते हैं तो ये हमारे लिए एक प्लान बी की तरह काम करता है। ऐसा नहीं है कि कभी किसी ने सीजीएल को एज ए बैकअप चूज नहीं किया है। मृदुल गुप्ता, सोमेश उपाध्याय, सुरभि गौतम और भी ऐसे बहुत से एग्जाम्पल है जिन्होंने सीजीएल को एज ए बैकअप चूज किया और उन्होंने उसके बाद में यूपीएससी भी क्रैक किया है। अगर हमारे पास यूपीएससी एज ए बैकअप होता है तो यह हमें मेंटली भी प्रिपेयर करता है कि हम यूपीएससी की तैयारी कर सकें, क्योंकि हम फाइनेंशियली खुद पे डिपेंड रहते हैं तो ना तो हम पे सोसाइटी का इतना प्रेशर रहता है और ना ही फैमिली का इतना प्रेशर रहता है। तो सीजीएल हमारे लिए एक बहुत ही अच्छा बैकअप हो सकता है। एट लास्ट मैं यही कहूँगी कि never limit your challenge, always challenge your limits. Thank you.
माना कि एसएससी यूपीएससी के लिए एक अच्छा बैकअप है। Now I would ask Krish, why nowadays maximum number of students are choosing SSC instead of UPSC?
Hello audience, मैं आपसे आपको यह बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आप सभी को पता है आज के दौर में जॉब सिक्योर करना बहुत बड़ी बात है। उसी दौर में लोगों की मेंटलिटी ऐसी है कि government job चाहिए, और government job में भी क्या करते हैं कि ज़्यादातर वो first grade, second grade, R S, I S इसमें चले जाते हैं, तो उनको बहुत टाइम लग जाता है, तीन चार साल का टाइम लग जाता है, और उसी तरफ वो एक लूप बना देते हैं। और SSC है, वो SSC उस लूप को तोड़ देती है क्योंकि उनका SSC के अंडर बहुत एग्जाम आते हैं। उसी तरह से SSC अपना टाइम टेबल है वो पहले निकाल देते कि इस डेट को ये एग्ज़ाम होनी है, फिक्स होती है। और SSC के अंदर जॉब लगना भी इतना हार्ड नहीं है, क्योंकि SSC के अंदर ग्रेडिंग सिस्टम होता है, A grade, B grade, C grade और डी ग्रेड। अगर जब मान लो आप डी ग्रेड में भी सेलेक्ट हो गए तो उसके थ्रू आप ऊपर थोड़ी सी और तैयारी करके और ऊपर जा सकते हो। और पहले ये होता था कि जैसे साइंस बैकग्राउंड के बच्चे थे वो क्लियर कर लेते थे, पर जब आर्ट्स और कॉमर्स वाले बैकग्राउंड के बच्चों की बात आती थी तो उनको थोड़ी मुश्किल होती थी, क्योंकि पहले SSC का सिलेबस अलग था। पर अब उन्होंने अपना सिलेबस थोड़ा सा चेंज करके साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स इन तीनों को इक्वल कर दिया, इसके थ्रू बच्चे और आने लग गए हैं। और यहाँ प्रिंस में भी यहाँ पे ऐसा ही होता है कि जैसे सेमेस्टर वाइज हमारा पूरा सिलेबस पहले बता दिया जाता है कि यहाँ पे हमको ये करेंगे, फर्स्ट सेमेस्टर में ये सिलेबस होगा, सेकंड सेमेस्टर में ये सिलेबस होगा। मैं अपने टॉपिक को यहाँ से समाप्त करना चाहता हूँ अब्दुल कलाम के कोटेशन से। उन्होंने कहा था कि जो व्यक्ति इंतज़ार करता है उसको वही मिलता है, जो व्यक्ति सफल होता है वो छोड़ के जाता है। Thank you very much.
मेरा अगला प्रश्न राज से रहेगा कि बढ़ते कंपटीशन को देखते हुए हमें SSC की तैयारी कॉलेज के साथ शुरू करनी चाहिए या कॉलेज के बाद?
मैं आपको बताना चाहूँगा, हमें SSC सीजीएल की प्रिपरेशन कॉलेज प्रथम वर्ष से ही शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि इसका सबसे अच्छा फ़ायदा हमको यह होता है कि इससे हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाते हैं। यदि हम ग्रेजुएशन के बाद में किसी कोचिंग या ऑनलाइन प्रिपरेशन करते हैं तो वहाँ पर टीचिंग स्पीड बहुत ज़्यादा होने के कारण हमारे बेस कमज़ोर रह जाते हैं, जिससे हमें क्वेश्चन को सोल्व करने में, टॉपिक्स को रिवाइज़ करने में समस्याएँ आती है। और इसका सबसे अच्छा बेनिफिट हमको यह भी मिलता है कि हमें पी वाई क्यूज़ के लिए और प्रिपरेशन के लिए समय मिल जाता है।
Thank you Raj for letting us know. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. And as Prince is mainly focusing on discipline and officer-like qualities, let's ask Niharika how OLQs plays an important role in the preparation of SSC.
आज यूपीएससी हो या SSC, हर एग्जाम में ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ देखी जाती है। SSC में OLQ एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब हम बात करते हैं सीजीएल की उन पोस्ट के बारे में जिसमें OLQ important है, जैसे कि CBI, CEI, income tax department, ED, custom department, ministry of external affairs and extras. ये सभी ऑफिसर्स अपनी फील्ड में या अपनी सिचुएशन के according decision making, problem solution, leader skills, community skills and extras में अपने ऑब्जेक्ट को कंप्लीट करने की कैपेसिटी रखते हैं और अपना बेस्ट देते हैं। अब बात करते हैं ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ के फैक्टर्स के बारे में। इसमें मेनली फोर फैक्टर्स होते हैं। Factor number first, planning and organisations. इसमें देखा जाता है कि आप किस तरीके से अपनी सिचुएशन में प्लान बनाते हैं और आपके पावर ऑफ एक्सप्रेशंस कैसे होते हैं। Factor number second, social adjustment, कि आप किस तरीके से किसी फील्ड में अडेप्ट हो पाते हैं और किस तरीके से उसे हैंडल कर पाते हैं। Factor number third, सोशल इफेक्टिवनेस, कि आप सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ एक्टिव होकर अपना बेस्ट डिसीजन देते हैं और लोगों के बीच में एक्टिव होते हैं। फैक्टर नंबर 4 डायनेमिक, इसमें करेज और स्टेमिना देखा जाता है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में उसके पावर का यूज़ करके किस तरीके से बेस्ट प्रोवाइड करते हैं। और अगर ये सभी फैक्टर्स किसी एसएससी एस्पिरेंट में है तो उसे सीजीएल क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता। At last I want to say, if you fail never give up, because fail mean is first attempt in learning.
अब मैं अगला सवाल हिमांशी से करना चाहूँगी कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो रिटन एग्ज़ाम तो क्लियर कर लेते हैं, लेकिन टाइपिंग स्पीड स्लो होने की वजह से सिर्फ उनकी रैंक ही डाउन नहीं होती बल्कि वो एग्ज़ाम से भी बाहर हो जाते हैं। तो टाइपिंग की दुनिया तक का सफ़र कैसे तय करें?
Typing plays an important role in SSC CGL exam. Student अपना रिटन एग्जाम तो क्लियर कर लेते हैं, लेकिन टाइपिंग टेस्ट के कारण उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। और देखा जाए तो टाइपिंग टेस्ट इतना कुछ हार्ड भी नहीं है। इसके अंदर हमें 2000 की स्ट्रोक्स प्रेस करने पड़ते हैं 15 मिनट्स की टाइम ड्यूरेशन में, और अगर इसका अप्रॉक्स करें तो 28 वर्ड्स पर मिनट। और अगर हम रेगुलर प्रैक्टिस ही 28 वर्ड पर मिनट की ज़्यादा की रखेंगे तो इससे हमें और भी आसानी होगी अपने गोल को अचीव करने में। टाइपिंग को इम्प्रूव करने के लिए जब हम सब्जेक्ट से बोर हो जाएं तो हाफ एन आवर का ब्रेक लेके हम टाइपिंग पे भी काम कर सकते हैं। कुछ ऐसे टाइपिंग सॉफ्टवेयर हैं, टाइपिंग गेम है, जैसे कि टाइपिंग मास्टर, जिससे हम अपनी टाइपिंग स्किल और भी इनहेंस कर सकते हैं। कुछ और बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि टच टाइपिंग सीखना। टच टाइपिंग जिसमें हमें बिना कीबोर्ड की तरफ देखे टाइपिंग करनी होती है, और सिर्फ टाइपिंग की स्पीड ही मैटर नहीं करती है, एक्यूरेसी का भी ध्यान रखना है। एसएससी सीजीएल में 80% एक्यूरेसी चाहिए। अगर हम स्टार्टिंग से ही 95% एक्यूरेसी के साथ टाइपिंग सीखेंगे तो इससे हमें और भी आसानी होगी, हमारे एरर कम आएंगे और टाइपिंग टेस्ट इजीली क्लियर हो जाएगा। Thank you.
तो ये था हमारा आज का टॉक शो। आपको कैसा लगा बताना ना भूले, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले। धन्यवाद।